नमस्का दोस्तों स्वात करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आज आपके लिए बहुत बड़ी है रिक्रूट्म अपडेट लेकर आएँ जो की निकल के आ चुका है पासपोर्ट आफिस की तरव से जिसके लिए आपको अपलाई करना होगा कैसे अपलाई करना है कौन कौन अपलाई कर सकता है पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने ही वाला हूँ वीडियो के इन तक पूरा जरूर देखिएगा फर्स्ट इमाम आपने चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मॉइल में मिलता रहेगा और समय रहते आप इसके लिए अपलाई कर पाएंगे वेकैंसी की बात करूँ तो और बहुत सारी वेकैंसी जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक करके अपलाई कर सकते हैं जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पर जाके टाइप करना होगा वो लेकर आता ही रहूँगा तो चलते हैं रेकूट पर अपडेट के उपर और वहीं पर चलके बाकी का इनफर्मेशन में आपके सारी शेयर करता हूँ सबसे बहले के नोडिफिकेशन मिनिस्ट्री अफटरनल अफेर की तरह से आउट किया गया है और यह passport office के अंदर ही vacancies है यहाँ पर online आपको apply जो है वो करना है within 30 days आपको इसके लिए apply करना होगा यहाँ पर male, female दोनों ही candidate यहाँ पर eligible है और apply यहाँ पर कर सकते हैं application fee की बात करूँ आप किसी भी post किसी भी post के लिए apply कर रहे हैं इसमें तो कोई भी application fee यहाँ पर नहीं है और इसी के साथ vacancies जो आउट हुए है consultant की vacancies है और eligible location wise है यहाँ पर जो vacancies आउट हुए है जिसके लिए आपको apply जो है वो करना होगा इसी के साथ अगर मैं बात करूँ यहाँ जो candidate graduate है वो इसके लिए apply जो है वो कर सकते हैं और इसके अंदर vacancies की बात करूँ तो all India से आप कहीं से भी apply कर सकते हैं इसमें सबसे अच्छी बात है कोई आपका exam नहीं होना है यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी interview होनी है उसी के basis भी आपकी selection है यहाँ पर होने वाली है उसके बाद next अगर बात करूँ age limit की minimum age आपकी 18 ह maximum 60 है तो आप इसके इंदर apply जो है वो कर सकते हैं प्लस यहाँ पर आपको age relaxation 3 से 5 साल का है जो की OBC SCST candidate को दिया जाएगा इसी के साथ next अगर मैं बात करूँ online apply करने के लिए यहाँ पर application form भी आपको दिया जादेगा वो भी आपको apply करेंगे यहाँ पर link यहाँ पर मैंने करके जरूर से बताईएगा यह आज का notification है जो कि passport office की तरह से out किया गया है अब मैं आपको मिलूंगा नए notification के साथ नए वीडियो के अंदर तब तक के लिए धन्यवाची